दोस्तों, आप सभी लोग जो है वो पैसा अर्न करना चाहते हो, कमाना चाहते हो और इसीलिए बहुत सारे दोस्त जो है वो ट्रेडिंग का रास्ता अपनाते हैं। ठीक है, ट्रेडिंग करना जो है वो कोई बुरी बात नहीं है और उससे पैसा कमाना भी कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन परेशानी कहाँ पर होती है, हम जो है वो जिस भी चीज़ में काम करते हैं, जैसे कि गोल्ड हो गया, silver हो गया, या फिर ट्रेडिंग जो है वो हमारा stock market में हो गया, लेकिन उसमें हमारी एक गलती हो जाती है दोस्तों। क्या गलती होती है उसके बारे में हम जो है वो यहाँ पर जानने वाले हैं। तो जब भी हम ट्रेडिंग करते हैं दोस्तों, उस टाइम पे हमें loss का भी सामना करना पड़ सकता है। अब ये loss होता क्यों है, उसका कारण है दोस्तों सिंपल कि हमारे पास अगर सौ रुपये हो, एक बेसिक नियम है, सिंपल सा रूल है, अगर सौ रुपये हो हमारे पास तो हमें मैक्सिमम पाँच से दस रुपये से ज़्यादा हमारा ट्रेडिंग नहीं करना चाहिए। हम क्या करते हैं, सौ रुपये होते हैं और एक सौ पचास, दो सौ रुपये का ट्रेडिंग करना चालू कर देते हैं। ये हमारी सबसे बड़ी गलती है दोस्तों। तो आप जो है वो अपने पैसे को बचाओ, अपने रुपए को बचाओ, ट्रेडिंग करो, सीखो, मार्केट को समझो, लेकिन सौ में से सिर्फ पाँच से दस रुपये, उससे ज़्यादा नहीं, तो फिर आपका कैपिटल बच सकता है। धन्यवाद।